एक साथ सजीव हो रही है कैसे पुरातन की प्रेनाएं भविश्य को दिशा दे रही हैं इसके साक्षा दर्शम विश्वनात धाम परिसर में हम कर रहे हैं साथियों जो मा गंगा उत्तर वहिनी होकर बाबा के पाउं पखारने काशिय आती है वो मा गंगा भी आज बहुत प्रसन्न होगी अब जब हम भगवान विश्वनात के चरणों में प्रणाम करेंगे ध्यान लगाएंगे तो मा गंगा को स्पर्श करती हुई हवार हमें स्नेह देगी हमें आशिरवाद देगी और जब मा गंगा उन्मुक्त होगी प्रसन्न होगी तो बाबा के ध्यान में हम गंग तरंगों की कलकल गंग तरंगों की कलकल का दैविय अनुभव भी कर सकेंगे बाबा विश्वनाथ सब के हैं मा गंगा सब की है उनका अशिरवाद सब के लिए है लेकिन समय और परिस्थितियों के चलते बाबा और मा गंगा की सेवा की ये सुलपता मुश्किल हो चली थी यहां हर कोई आना चाहता था लेकिन रास्तों और जगर की कमी हो गई थी बुजुर्गों के लिए दिव्यांगों के लिए यहां आने में बहुत कठिना ही होती थी लेकिन अब विश्वनाथ धाम परियोजना के पूरा होने से यहां हर किसी के लिए पहुचना सुगम हो गया है हमारे दिव्यांग भाई बहन बुजुर्ग माता पिता सीधे बोर से जेटी तक आएंगे जेटी से घार तक आने के लिए भी एस्केलेटर लगाए गए हैं वहां से जीधे मंदिर तक आ सकेंगे संकरे रास्तों की बज़़ से दर्सन के लिए जो घटों का गंटों तक का इंतजार करना पड़ा था जो परिशानी होती थी वो भी अब कम होगी पहले यहां जो मंदिर छेत्र केवल केवल तीन हजार वर्ग फीट में था वो अब करीब करीब पांच लाख वर्ग फीट का हो गया अम मंदिर और मंदिर परिशर में पचास साथ सत्तर हजार सद्दालू आ सकते हैं यानि पहले मा गंगा का दर्शंस्नार और महां से सीधे विश्वनाद धाम यही तो है हर हर महादे साथियों जब मैं बनारस आया था तो एक विश्वास लेकर आया था विश्वास अपने से ज़्यादा बनारस के लोगों पर था आप पर था आज हिसाब किताब का समय नहीं है लेकिन मुझे याद है तब कुछ लोग कुछ ऐसे ही लोग भी थे जो बनारस के लोगों पर संदेह करते थे कैसे होगा होगा ही नहीं यहाँ तो ऐसे ही चलता है यह मोदी जी जैसे बहुत आके गए मुझे आसेरे होता था कि बनारस के लिए ऐसी धारनाए बना ली गई थी ऐसे तरक दिये जाने लगे थे यह जड़ता बनारस की नहीं थी हो भी नहीं सकती थी थोड़ी बहुत राजनीती थी थोड़ा बहुत कुछ लोगों का निजी थ्वारत इसलिए बनारस पर आरोप लगाई जा रहे थे लेकिन काशी तो काशी है काशी तो अभिनाशी है काशी में एक ही सरकार है जिनके हाथों में डमरू है उनकी सरकार है जहां गंगा अपनी धारा बदल कर बहती हो उस काशी को भला कौन रोग सकता है काशी खंड में भगवान संकर ने खुद कहा है बिना मम प्रसादम वई कह काशी प्रती प्रद्युत्त ते अर्थात बिना मेरी प्रसंदता के काशी में कौन आ सकता है कौन इसका सेवन कर सकता है काशी में महदेव की इच्छा के बिना न कोई आता है और न यहां उनकी इच्छा के बिना कुछ होता है यहां जो कुछ होता है महदेव की इच्छा से होता है यह जो कुछ भी हुआ है महदेव ने ही किया है इविश्वना धाम तब बाबा आपन आशिरवाचे बने ले हुआन उनकर इच्छा के बिना का कोई पत्ता हिल सकेला कोई कितना बड़ा हवे तो अपने घरे कहोईए उब लईए तबे कोई आ सकेला कुछ कर सकेला साथियों बाबा के साथ अगर किसी और का योगदान है तो वो बाबा के गणों का है बाबा के गण यानी हमारे सारे काशिवासी सारे काशिवासी जो खुद महदेव के ही रूप है जब भी बाबा को अपनी शक्ती अनुभव करानी होती है वो काशिवासियों का माध्यम ही बना देते हैं फिर काशि करती हो और दुनिया देखती है इदम शिवाए इदम नमम इदम शिवाए इदम नमम भाई और बहनों मैं आज अपने हर उस्रमिक भाई बहनों का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूँ जिसका पसीना इस भव्य परिसर के निर्माण में बहा है कोरोना के इस विप्रित काल में भी उन्होंने यहाँ पर काम रुकने नहीं दिया मुझे अभी अपने इस्रमिक साथियों से मिलने का आउसर मिला उनके आशिर्वार लेने का सौभाग मिला हमारे कारिकर हमारे सिविल एंजिनिंग से जुड़े लोग प्रशासन के लोग वो परिवार जिनके यहाँ घर हुआ करते थे मैं सभी का अभिनंदन करता और इन सब के साथ मैं यूपी सरकार हमारे कर्मयोगी मुख्यमंत्री योगी आदितिनाजिका भी और उनकी पूरी टीम का भी अभिनंदन करता हूँ जिन्नोंने काशी विश्वन धाम परियोजना को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया साथियों हमारी इस वारणजिने यूगों को जिया है इतिहास को बनते बिगडते देखा है कितने ही काल खंड आये गए कितनी ही सल्कनते उठी और मिट्टी में मिल गई फिर भी बनारस बना हुआ है बनारस अपना रस बिखेर रहा है बाबा का ये धाम साथ्वत ही नहीं रहा है इसके सौंदर्य ने भी हमेशा सौंसार को अस्षर चकीत और आकर्शित किया है हमारे पुरारों में प्राकृतिक आभासे घिरी काशी से काशी के ऐसे ही दिव्य स्वरूप का वर्णन किया गया है अगर हम ग्रंथों को देखेंगे सास्त्रों को देखेंगे इतिहास कारों ने भी व्रुक्षों, सरोवरों, तालाबों से घिरी काशी के अद्बूत स्वरुप का बखान किया है लेकिन समय कभी एक जैसा नहीं रहता आतताईयों ने इस नगरी पर आक्रमन किये इसे द्वस्त करने के प्रयास किये और अंग्जेब के अत्याचार उसके आतन का इतिहाँ साख्षी है जिसने सब्विता को तलवार के बल पर बदलने की कोशिश की जिसने संस्कृती को कट्रता से कुचलने की कोशिश की लेकिन इस देश की मिट्टी बाकी दुनिया से कुछ अलग है यहाँ अगर आउरंग्जेब आता है तो सिवाजी भी उठ खड़े होते हैं अगर अगर कोई सालार मसुद इदर बढ़ता है तो राजा सुहल देव जैसे बीर योद्धा उसे हमारी एक्टा की ताकत का एसांस करा देते हैं और अंग्रेजों के दौर में भी बारन हैस्टिंग का क्या हाल काशी के लोगों ने किया था ये तो काशी के लोग समय समय पर बोलते रहते हैं और काशी की जुबान पर निकलता है गोडे पर होदा और गोडे पर होदा और हाथी पर जिन जान लेकर भागल बार इन हैस्टिंग साथियों आज समय का चक्र देखिए आतंग के वो परियाए इतिहास के काले पन्नों तक सिमट कर रह गए हैं और मेरी काशी मेरी काशी आगे बढ़ रही है अपने गवरव को फिर से नई भव्यता दे रही है साथियों काशी के बारे में मैं जितना बोलता हूँ उतना डूबता जाता हूँ उतना ही भावुक हो जाता हूँ काशी शब्दों का विशे नहीं है, काशी संवेदनाओं की स्रिष्टी है, काशी वो है जहां जागुरूती ही जीवन है, काशी वो है जहां मृत्यु भी मंगल है, काशी वो है जहां सत्य ही संवस्कार है, काशी वो है जहां प्रेम ही परंपरा है, भाईयों भनों, हमारे सांस्त्रों ने आखिर मैं, आखिर मैं क्या कहा, नेती नेती ही कहा है, यानि, जो कहा उतना ही नहीं है, उससे भी आगे कितना कुछ है, हमारे सांस्त्रों ने कहा है, शीवम ज्यायन इती ब्रुयो, शीवः शब्दार्त चिंतगा, अर्थात, शीव शब्द का चिंतन करने वाले लोग, शीव को ही ज्यान कहते हैं, इसलिए ये काशी शीव मही है, ये काशी ज्यान मही है, और इसलिए ज्यान, शोद, अनुसंधान, ये काशी और भारत के लिए स्वाभाविक निश्ठा रहे हैं, बगवान शीव ने स्वयम कहा है, सर्वक्षेत्रेशु भू प्रुष्टे, काशी खेत्रम्च मेवपू, अर्थात, धर्ती के सभी खेत्रों में काशी, शाक्षार मेरा ही शदीर है, इसलिए यहाँ का पत्थर, यहाँ का हर पत्थर शंकर है, इसलिए हम अपनी काशी को सजीव मानते हैं, और इसी भाव से हमें अपने देश के कनकन में मात्रु भाव का बोध होता है, हमारे सास्त्रों का वाक्य है, दर्शते सवर्ग सर्वे हैं, काश्यम विश्वेश्वरत था, यानि काशी में सर्वत्र, हर जीव में भगवान विश्वेश्वर के ही दर्शन होते हैं, इसलिए काशी जीवत्व को सीधे सीवत्व से जोडती है, हमारे रुश्यों ने भी कहा है विश्वेश्वर्ण शरण यहां समय अर्खात भगवान विश्वेश्वर्ण की शरण में आने पर समबुद्धी व्याप्त हो जाती है बनारस गो नगर है जहां से जगद गुरु संग्राचार्य को स्रीदोम राजा की पवित्रता से प्रेणा मिली उन्होंने देश को एकता के सुत्र में बांदने का संकल पलिया यह वो जगह है जहां बहां बगवान संकर की प्रेणा से गो स्वामी तुलसिदाज जी ने राम चरीद मानत जैसे अलवकिक रचना आती यहीं की धर्ती सारनाथ में बगवान बुद्ध का बोध संसार के लिए प्रगट हुआ समाज सुधार के लिए कबिरदाज जैसे मनी सी यहां प्रकट हुए समाज को जोड़ने की जरुरत थी तो संत रहिदाज जी की भक्ती की शक्ति का केंद्र भी यह काशी बनी यह काशी अहिंसा और तब की प्रतिमूर्ती चार जैन तिर्थरंकरों की धर्ती है राजा हरिष्टनर की सत्य निस्टा से लेकर वलभाचारिया और रामानंजी के ज्यान तक चैतन्य महा प्रभू और समर्त राम गुरू गुरू रामदास के सवेकर स्वामी विवेक अनौर और मदन मौन मालविया तक कितने ही रुशियों और आचारियों का समन्द कासी की पवित्र धर्ती से रहा है चत्रपती सिवाज महाराद ने इहां प्रेणा पाई रानी लक्ष्विबाई से लेकर चंदर से कराजा तक कितने ही सेनानियों की कर्मभुमी जन्मभुमी काशी रही है भारति इंदु हरिचंद्र, जैसंका पसार, मुंसी प्रेमचन, पंडित रविशंकर और बिस्मिल्ला खान जैसी प्रतिभाएं इस मरण को कहां तक लेते जाएं कितना कहते जाएं भंडार भरापड़ा जीतर काशी अनंत है, वैसे ही काशी का योगदान भी अनंत है काशी के विकास में इन अनंत पुन्य आत्माओं की उर्जा शामील है इस विकास में भारत की अनंत परमपराओं की ब्राशत सामील है इसलिए हर मत मतांतर के लोग, हर भाशा वर्गे के लोग यहां आते हैं कि यहां से अपना जुडाव महसूस करते हैं साथियों, काशी हमारे भारत की सांस्कृतिक आध्यात्मिक राजधानी तो है यह भारत की आत्मा का एक जीवन्त अवतार भी है आप देखिए पूरव और उत्तर को जोडती हुई यूपी में बसी यह काशी यहां विश्वनाज मंदिर को थोड़ा गया तो मंदिर का पुनर्णिमा माता हल्याबाई होलकर ने करवाया जिनकी जन्मभूमी महराज का थी जिनकी कर्मभूमी इंदोर महेश्वर और अने छित्रों में थी उन्माता हल्याबाई होलकर को आज मैं इस अवसर पर नमन करता हूँ दो सो ड़ाई सो साल पहले उन्होंने काशी के लिए इतना कुछ किया था तब के बाद काशी के लिए इतना काम अब हुआ है साथ्यों बाबा विश्वनार मंदिर की आभा बढ़ाने के लिए पंजाब से महराजा रंजित्सी ने 23 मन सोना चड़ाया था इसके सीखर पर सोना मढ़भाया था पंजाब से पुझ्य गुरु नानक देवग जी भी काशी आये थे यहां सर्थसंग किया था दूसरे सीख गुरुओं का भी काशी से विशेश रिस्ता रहा था पंजाब के लोगों ने काशी के पुनर्मिवार के लिए दिल खोल कर दान दिया था पूरम में बंगाल की रानी भवानी ने बनारस के विकास के लिए अपना सब कुश अर्पन किया बैसूर और दूसरे दक्षिन भारतिय राजाओं का भी बनारस के लिए बहुत बड़ा योगदान रहा है एक ऐसा चहर है जहां आपको उत्तर, तक्षिन, नेपाली, लगबग हर तरह की सहली के मंदीर दिख जाएंगे विश्वनात मंदीर इसी आध्व्यात्मिक चेतना का केंदर रहा है और अभी विश्वनात धाम परिशर अपने भग्व रूप में इस चेतना को और उर्जा देगा साथियों फिर भारत के लोगों की काशी के प्रति आस्था दक्षिन भारत का काशी पर और काशी का दक्षिन भारत पर प्रभाव हम सब भली भाती जानते हैं एक ग्रंथ में लिखा है तेनो पया थेन कदा चनार वारानसिम पाप निवारन आवादी वाणी बलीना सभिश्यन भिलोक के लिला वासरे विलिपता कन्यर भार्षा में कहा गया है यानि जब सद्गुरु माधभाचारे जी अपने सिश्यों के साथ चल रहे थे तो उन्होंने कहा था कि काशी के विश्वनात पाप का निवारन करते हैं उन्होंने अपने सिश्यों को काशी के वैभव और उसकी महमा के बारे में भी समझाया साथियों सद्गियों पहले कि ये भावना निरंतर चली आ रही है मा कही शुबरमन्य भारती काशी प्रवास ने जिनके जीवन की दिशा बलग दी उन्होंने एक जगर लिखा है तमील में लिखा है काशी नगर पुलवर पेशुम उरही दान काशी इल के पदर कोर खरुवी सेवों यानि काशी नगरी के संत कभी का भाशा काशी पुरमे सुनने का साधन मनाएंगे कास्टी से निकला हर संदेश ही इतना व्यापक है कि देश की दिशा बदल देता है वैसे मैं एक बात और कहूंगा मेरा पुराना अनुभव है हमारे घाट पर रहने वाले नाव चलाने वाले कई बनारिसी साथी तो और आपने भी कभी अनुभव किया होगा तमील, कंड़ा, तेलूगू, मलियालम इतनी फरहाटेदार तरीके से बोलते है कि लगता है कि कहीं केरवा, तमीलारू या कंड़ा तो नहीं आ गए अगए हो इतना पढ़िया बोलते साथियों भारत की हजारों सालों की उर्जा ऐसे ही तो सुरक्षित रही है, सुरक्षित रही है जब अलग-अलग स्थानों के खेत्रों के सुत्र से जुड़ते हैं तो भारत, एक भारत, फ्रेश भारत के रुप में जागरत होता है इसलिए हमें सवराष्ट्य सोमनाथम से लेकर अयोध्या मतुरा माया काशी कांचिय बंतिका का हर दिन स्मरन करना सिखाया जाता है हमारी यहां तो द्वादस जोति लिंगो के स्मरन का ही फल बताया गया है तस्य तस्य फल प्राप्ति ही भविश्यतिन संसय यानि सोमनाद से लेकर विश्वनाद तक द्वादर्स जोते लिग्वागा स्मरन करने से हर संकल पसिद्ध हो जाता है इसमें कोई संसे ही नहीं है यह संसे इसलिए नहीं है क्योंकि इस मरन के बहाने पुरे भारत का भाव एक जूट हो जाता है और जब भारत का भाव आ जाए तो संसे कहां रह जाता है असंभव क्या बचता है दातियों ये भी सिर्फ संयोग नहीं है कि जब भी कासी ने करवट ली है कुछ नया किया है देश का भाग्य भी बढ़ रहा बीटे साथ वर्षों से कासी में चल रहा विकास का महा यग्य आज एक नई उर्जा को प्राप्त कर रहा है कासी विश्वनादाम का लोकारपन भारत को एक निरनायक दिशा देगा एक उजवल भविश्य की तरफ ले जाएगा ये परिसर साक्षी है हमारे सामर्थकां हमारे कर्तव्यकां अगर सोच लिया जाए ठान लिया जाए तो असंभव कुछ भी नहीं है हर भारतवासी की भुजाओं में वो बल है हर भारतवासी की भुजाओं में वो बल है जो कल्पनिये को साकार कर देता है हम तब जानते हैं हम तपस्या जानते है देश के लिए दिन रात खपना जानते है चुनोती कितनी ही बड़ी क्यों न हो हम भारत के मिलकर उसे परास्त कर सकते हैं विनाज करने वालों की शक्ती कभी भारत की शक्ती और भारत की भक्ती से बड़ी नहीं हो सकती याद रखिए जैसी द्रस्ति से हम खुद को देखेंगे बैसी ही द्रस्ति से विश्व भी हमें देखेगा मुझे खुशी है कि सद्यों की गुलामी ने हम पर जो प्रभाव डाला था जिस हिन भावना से भारत तो भर दिया गया था अब आज का भारत उससे बहार निकल रहा है आज का भारत सिर्फ सोमनात मंदीर का संदरी करण ही नहीं करता बल्कि समन्दर में हजारो किलोमिटर आप्टिकल फाइबर भी बिशा रहा है आज का भारत सिर्फ बाबा केदारनात मंदीर का जिर्नोदारी नहीं कर रहा बल्कि अपने दंखंपर अंतरिक्ष में भारतियों को भेजने की तयारी में जुटा है आज का भारत सिर्फ अयोद्धा में प्रबूर सिराम का मंदिरी नहीं बना रहा बल्कि देश के हर जीले में मेडिकल कॉलेज भी बना रहा आज का भारत सिर्फ बाबा विश्वनात धाम को बव्य रूप भी नहीं दे रहा बल्कि गरीब के लिए करोडों पक्के घर भी बना रहा है चाथियों नए भारत में अपनी संस्कृति का गर्ब भी है और अपने सामर्थ पर उतना ही भरोसावाई दिया नए भारत में दिरास्थ भी है और विकास भी है आप देखिए अयोध्या से जरकपूर आना जाना आसान बनाने के लिए राम जनम की मार का अंदिरमान हो रहा है आज भगवान राम से जुड़े स्थानों को रामायन सर्किट से जुड़ा जा रहा है और साथ ही रामायन ट्रेन चलाई जा रही है बुद्ध सर्किट पर ही काम हो रहा है तो साथ ही कुशी नगर में इंटरनेस्लर एरपोर्ट भी बनाया गया है करतारपुर साब कोरिडोर का निर्मान किया गया है तो वहीं हेमकुन साहिब जी के दर्सन आसान बनाने के लिए रौक बनाने की भी तैयारी है उत्तरा खंड में चार धाम सडक महापर योजना पर भी तेजी से काम जारी है बगवान मिठ्छल के करोडो भक्तों के आसिवाद से सिरी संत ज्यानेश्वर महाराइद पाल की मार्ग और संत तुकाराम महाराइद पाल की मार्ग का भी काम अभी कुछ हफ्ते पहले शुरू हो चुका है साथियों केरला में गुरु वायूर मंदीर हो या तमिल मारू में कांची पुरम वेलंकानी तिलंगणा का जोगुलांबा देवी मंदीर हो या फिर बंगाल का बेलूर मट गुजरात में द्वारकाजी हो या फिर अनुनाच अप्रदेश का परशुराम कुण देश के अलग-अलग राज्यों में हमार यास्ता और संस्कृति से जुड़े ऐसे अनेकों प्रवित्र स्थानों पर पूरे भक्ती भाव से काम किया गया है काम चल रहा है भावियों और भेनों आज का भारत अपनी खोई हुई विरासत को फिर से संजो रहा है यहां काशी में तो माता अन्पुर्णा खुद विराती है मुझे खुशी है कि काशी से चुराई गई मा अन्पुर्णा की प्रतीमा एक शताब्दी के इंतजार के बाद सो साल के बाद अब फिर से काशी में स्थापित की जा चुकी है माता अन्यपुर्णा की कृपा से कुरोना के कठीन सबाय में देश ने अपने अन्यभंडार खोल दिये कोई गरीब भूखा न सोये इसका ध्यान रखा मुप्त राशन का इंतजाम किया साथियों जब भी हम भगवान के दर्शन करते हैं मंदिर आते हैं कई बार इस्वर से कुछ मांगते हैं कुछ संकल्प लेकर भी जाते हैं मेरे लिए तो जनता जनारदन इस्वर का रूप है मेरे लिए हर भानतबासी इस्वर का ही आउश है जैसे हैं सब लोग भगवान के पात जाकर के मांगते हैं जब मैं आपको भगवान मांता हूं जनता जनारदन को इस्वर का रूप अगते हैं मैं आप से कुछ मांगता हूँ, मैं आप से अपने लिए नहीं, हमारे देश के लिए तीन संकल्प चाहता हूँ, भूल मत जाना, तीन संकल्प चाहता हूँ, और बाबा की पवित्र धर्ती से मांग रहा हूँ, पहला स्वच्छता, दूसरा स्रजन, और तीसरा आत्म निर्भर भारत के लिए निरंतर प्रयाज, स्वच्छता जीवन शैली होती है, स्वच्छता अनुशाशन होती है, यह अपने साथ कर्तवियों की एक बहुत बड़ी संखला लेकर आती है, भारत चाहे जितना ही विकास करे, स्वच्छ नहीं रहेगा, तो हमारे लिए आगे बढ़ पाना मुश्किल होगा, इस दिशा में हमने बहुत कुछ किया है, लेकिन हमें अपने प्रयासों को और बढ़ाने होंगे, कर्तव्य की भावना से भरा आपका एक छोटा सा प्रयास देश की बहुत मदद करेगा, यहां बनारस में भी शहर में घाटों पर स्वच्छता को हमें एक नए स्थर को लेकर जाना है, गंगा जी की स्वच्छता के लिए उत्राखंड से लेकर बंगाल तक कितने ही प्रयास चल रहे हैं, नमामी गंग्य अभियान की सफलता बनी रहे, इसके लिए हमें सजग होकर काम करते रहना होगा, साथियों, गुलामी के लंबे कालखंड हैं, हम भारतियों का आत्मविश्वास ऐसा तोड़ा कि हम अपने ही स्रजन पर विश्वास खो बैठे, आज हजानों वर्ष पुरानी इस कासी से मैं हर देश वासी का आवान करता हूँ, पूरे आत्मविश्वास से स्रजन के लिए इनोवेट करिए, इनोवेटिव तरीके से करिए, जब भारत का युवा कोरोना के इस मुश्खिल काल में सेंकडो स्टार्ट अप बना सकता है, इतनी चुनवतियों के बीच, चालिस से जादा यूनिकॉन मरा सकता है, वो भी ये दिखाता है कुछ भी कर सकता है, अब सोचिए, एक यूनिकॉन याने स्टार्ट अप करिब करिब साथ साथ हजार करोडर रुप्रिय से भी जादा का है, और पिछले एक डेड़ साल में बना है, इतने कम समय में है, ये अभूत्पुर्वा है, हर भारत्वासी जहां भी है, जिस भी खेत्र में है, देश के लिए कुछ नया करने का प्रयास करेगा, तभी नए मार्ग मिलेंगे, नए मार्ग बनेंगे, और हर नई मंजील पाकर रहेंगे, भाई और भेनों, तीसना एक संकल्प, जो आज हमें लेना है, वो है, आत्म निर्भर भारत के लिए, अपने प्रयास बढ़ाने का, यह आजादी का अमर्ग काल है, हम आजादी के 75 साल में है, जब भारत 100 साल की आजादी का समारो बनाएगा, तब का भारत कैसा होगा, इसके लिए हमें अभी से काम करना होगा, और इसके लिए जरूरी है, हमारा आत्म निर्भर होना, जब हम देश में बनी चीज़ों पर गर्व करेंगे, जब हम लोकल के लिए वोकल होंगे, जब हम ऐसी चीज़ों को खरीदेंगे, जिसे बनाने में किसी भारतिये का पसीना बहा हो, तो इस अभिहान को मदद करेंगे, अमरित काल में भारत एक सो तीस करोर देश वासियों के प्रयासों से, सबके प्रयासों से आगे बढ़ रहा है, महदेव की कुपा से, हर भारत वासी के प्रयास से हम, आत्म निर्भर भारत का सपना सच होता देखेंगे, इसी विश्वास के साथ, मैं बाबा विश्वनात के, माता अन्पुर्णा के, काशी कोथवाल के, और सभी देविद जेवताओं के चर्णों में, एक बार फीर प्रणाम करता हूँ, इतनी बड़ी तादाद में, देश के अलग-अलग कौने से, पुझ्य संत महत्मा पधारे हैं, यह हमारे लिए, मुझ्य से सामान्य नागरिक के लिए, यह सवभाग्य की पल है, मैं सभी संतों का, सभी पुझ्य महत्मा हों का, सर जुका करके, रदए से अभिन्दन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ, मैं आज सभी कांशी वांशियों को, देश वांशियों को, फिर से बसाई देता हूँ, बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ हर हर महादेर हर हर महादेर हर हर महादेर कि शुब क्यों थाओ streaming हर महादेने रङ सुब क्या शुब कैना दुब हर महादेन दुब